Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी नरम रसीले आटे का malpua, जिसमें ना तो मावा डालने वाली हूँ, ना ही कंडेंस मिल्क और ना ही मिल्क पाउडर। फिर भी ये बेहद डिलीशियस होगा। मुंह में जाते ही फटाफट घुल जाने वाला बिल्कुल मक्खन की तरह बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल हलवाइयों के जैसे मार्केट में बनने वाले मालपुए को घर पे बनाना। malpua बनाने के लिए सबसे पहले हम सूजी ले लेंगे। तो मैंने आधा कप के करीब सूजी लिया है और इसको मैं मिक्सी के जार में डाल देती हूँ। और इसके साथ ही मैं एक से डेढ़ चम्मच सौंफ ले रही हूँ, साबुत सौंफ, और इन दोनों को एक साथ मैं पीस लूंगी। बारी बारी पीसने की जरूरत नहीं है, एक साथ पीस लेंगे, दोनों ही पिस जाएगा। पीसने के बाद हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे जिसमें हम बेटर तैयार करने वाले हैं मालपुए के लिए। और सारा निकालने के बाद देखिए, वैसे तो सूजी बारीक होती है, पर इसको हम और बारीक कर लेते हैं क्योंकि हम पीस लेंगे तो बिल्कुल अच्छी तरह से ये फूल जाएगा जब हम malpua के लिए बेटर तैयार करेंगे। अब हम इस कप से माप करके एक कप इससे लिया है आटा, मतलब गेहूं का आटा, और आधा कप और ले रही हूँ। तो ये दो अलग-अलग कप हैं, तो इसका आप खास ख्याल रखिएगा, दोनों का माप अलग है। और इसमें हम दो चुटकी के बराबर या आधा स्पून के बराबर इलायची पाउडर डाल देंगे और फिर सबको हम एक बार ऐसे ही सूखा हम मिक्स कर लेंगे विस्कर के मदद से या स्पून के मदद से। और फिर इसमें हल्का गर्म दूध हम डालेंगे। ज़्यादा इतना दूध गर्म होना चाहिए कि हाथ से बर्दाश्त हो सके, और थोड़ा-थोड़ा करके आप दूध डालिएगा और इस बेटर को अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा। और देखिएगा कोई लम्स ना पड़े, बिल्कुल स्मूथ बन करके रेडी हो। अगर फिर भी आपका लम्स बन पड़ जाता है तो आप मिक्सी के जार में एक बार चला लीजिएगा, बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। अब ये देखिए हमारा बेटर बिल्कुल बन करके रेडी हो गया है और इसको बनाने में मुझे तीन कप के करीब दूध लगा है। हमारा जो आटा था, गेहूं का आटा डेढ़ कप था, सूजी आधा कप था और हमें दूध लगा है तीन कप। अब अच्छी तरह से बेटर रेडी हो गया है। इसमें दो स्पून मैंने मलाई, फ्रेश मलाई होती है ना घर की, वो मलाई मैंने डाला है। दूध में जो ऊपर में मलाई पड़ जाती है उसको, और उसे भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूंगी। सारी चीजों को मिक्स करने में मुझे दस से पंद्रह मिनट तक विस्कर को चलाना पड़ा है। तो इस बात का खास ध्यान रखिएगा, जितना अच्छा ये फेंटा जाएगा उतना अच्छा malpua बन करके रेडी होगा। अब देखिए ये मेरा बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। इसे मैं आधे घंटे के लिए ढक करके ऐसे ही छोड़ दूंगी। जब तक ये सेट होता है तब तक चलिए चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए हम चौड़े पैन का एक पतीला ले रहे हैं और उसमें एक कप हम शक्कर डाल दे रहे हैं और इसी कप से माप करके हम एक कप पानी डालेंगे और फ्लेम को इस वक्त हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर हम इसे पहले पकाएंगे, बाद में लो कर देंगे। अब इन दोनों को अच्छी तरह से एक बार चला लीजिएगा जिससे नीचे में शक्कर लगे नहीं।
और इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से बॉयल होने देंगे। जब ये बॉयल होना शुरू हो जाएगा, यानी बिल्कुल ही शक्कर घुल जाएगा, तब हम इसमें केसर के कुछ स्ट्रेंस डाल देंगे। केसर के स्ट्रेन डालने के बाद थोड़ी देर में ये कलर चेंज हो जाएगा। और साथ ही हमने इलायची पाउडर भी एक या दो चुटकी के बराबर डाल दिया है। इलायची पाउडर, अगर आपके पास इलायची पाउडर ना हो तो आप इलायची कूट करके भी डाल सकते हैं। चाशनी बनने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चार से पाँच मिनट में चाशनी बन करके रेडी हो जाएगा। अब देखिए ये अच्छी तरह से कुक हो गया है। अब इसे हाथ में लगा करके मैं टेस्ट कर रही हूँ। अगर ये थोड़ा चिपचिपा जैसा हो ना, जैसा कि अभी हो गया है बिल्कुल चिपचिपा जैसा, तो बन करके बिल्कुल रेडी है। अब आप फ्लेम को ऑफ कर दीजिए और इसे ढक करके साइड में रख दीजिए। और तब तक देखिए हमारा बेटर भी सेट हो गया होगा। तो बेटर को चेक करते हैं। बेटर देखिए बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। अगर इस वक्त आपको लगे कि सूजी के वजह से ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो गया तो थोड़ा दूध और मिला दीजिएगा। और देखिए ऊपर से गिराने पे बिल्कुल इस तरह से रिबन जैसा बनना चाहिए। अब ये बेटर बन करके बिल्कुल तैयार है। malpua तलने के लिए हमेशा चौड़ी पैनी वाला पैन या कढ़ाई ले, जैसे मैंने लिया हुआ है। अब इस कढ़ाई में मैंने 200 ग्राम के करीब घी डाला है, देसी घी। अगर आप घी में नहीं बनाना चाहते तो इसके जगह पे आप कुकिंग ऑयल कोई सा भी ले सकते हैं, बट देसी घी में ये बहुत ही टेस्टी बनता है। जब घी अच्छा गर्म हो जाए तो इस तरह से आप कलछुल में या पलटे में निकाल लीजिएगा बेटर को और ऊपर से इस तरह से गिराइएगा। ये अपने आप ही शेप ले लेता है। शेप के लिए आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अब एक साइड का गोल्डन होने तक ऐसे ही आप छोड़ दीजिए। जब गोल्डन हो जाए तो इसको पलट दीजिए। एक साइड के गोल्डन होने में दो मिनट लगता है, क्योंकि फ्लेम को मैंने लो करके रखा है। ये लो फ्लेम पे ही तला जाता है, तो लो फ्लेम होने के कारण दो मिनट एक साइड लगेगा, फिर दो मिनट दूसरे साइड लगेगा। और जब दोनों साइड गोल्डन हो जाए तो इस तरह से आप इसको निकाल लीजिए। और इसको निकालने के बाद इस तरह के जाली वाले पलटे में निकालिएगा, जिससे एक्स्ट्रा जो भी घी रहेगा वो टपक करके गिर जाएगा। और नहीं तो आप इस तरह से एक पैन ले लीजिए, पैन के ऊपर इस तरह से आप रख लीजिए, इससे भी सारा घी निकल जाएगा। हम थोड़ी देर रखेंगे वैसे ही, तब तक चलिए हम दूसरा malpua के लिए बेटर डाल देते हैं कढ़ाई में। तो कढ़ाई में मैंने एक और malpua का बेटर डाल दिया है। अब एक से दो मिनट हो गए हैं, जब तक कि वो malpua पकता है तब तक ये पहले वाले मालपुए को हम चाशनी में डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से ऊपर नीचे हम भिंगा देंगे और फिर तीन से चार मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक चलिए हम चेक करते हैं हमारा दूसरा malpua कितना बना है। अगर आपको हमारा चैनल हमारी रेसिपी पसंद आता है तो लाइक शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं या फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए और पास के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे अपकमिंग वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। ये देखिए ये दूसरा भी malpua बन गया है। अब इसे भी वैसे ही हम चाशनी में डाल करके निकालेंगे, लेकिन पहले हम इसका एक्स्ट्रा घी निकाल लेते हैं। और तब तक हमारा जो पहला वाला malpua था ना, वो सीरे में अच्छी तरह से भींग गया है, तीन चार मिनट हो भी गया है, तो उसे हम निकाल लेते हैं। तो इसको इस तरह से आप थोड़ी देर रोक रोकिएगा, जिससे कि एक्स्ट्रा जो भी सीरा रहेगा गिर जाएगा। और इसी तरह हमें बाकी सारे मालपुए को पहले तलना है और बाद में सीरा में डुबा करके निकालना है। इसके बाद हम सर्व करके देखते हैं। ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है रसीले malpua, जो ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से नरम मुलायम, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला। और ये देखिए इसका टेक्सचर लग रहा है ना हलवाइयों द्वारा दुकान पे बनने वाले malpua जैसा। अभी मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए इसमें जालियां भी पड़ी है, जबकि मैंने कोई बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ भी नहीं डाला है। बनारस में इसे रबड़ी या मलाई के साथ खाया जाता है। आप बिलीव नहीं करेंगे, ये बहुत ही बढ़िया, उम्दा और टेस्टी लगता है। और घर में मलाई तो हमेशा रहता है, सबके घर में दूध आता है और उसकी मलाई तो रहती ही है। तो चाहे आप मलाई के साथ खाइए या फिर ऐसे ही खाइए, ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। आप एक बार ट्राई कीजिए, आप बार-बार बनाएंगे। और इसे बनाना इतना कोई मुश्किल भी नहीं है, बहुत ही आराम से इजीली बहुत ही कम समय में फटाफट बन जाता है। इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। वीडियो देखने के लिए आप सबों का दिल से धन्यवाद। Thank you.